पवन सिंह के द्वारा यह कहा जा रहा है कि मैं पत्नी, अपनी पत्नी को ज्योति सिंह को नहीं रखूंगा। अक्षरा सिंह से भी संबंध है और कई भी एक्टर्स से संबंध है, इसी कारण बार बार विवाद होता था। आरा कोर्ट से हमें न्याय की उम्मीद नहीं है, इसलिए कि वहाँ के जो जज हैं हमसे वो पवन सिंह से मिल चुके हैं। अगर आरा सुनवाई नहीं होगी तो हम लोग दिल्ली जाएंगे, मोदी जी के यहाँ जाएंगे, योगी जी के यहाँ जाएंगे कि हमारे।
नमस्कार दोस्तों, न्यूज़ चैनलों पर इस समय पर पवन सिंह और ज्योति सिंह एक बार फिर ट्रेंडिंग है, एक बार फिर चर्चा में है। दोस्तों, आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि पावर स्टार कहे जाने वाले Bhojpuri के पवन सिंह जी जो हैं, उनका अपनी पत्नी से विवाद चल रहा है, विवाह विच्छेद का विवाद चल रहा है, तलाक का मामला चल रहा है और इससे आप बहुत भली भांति परिचित हैं। और क्या मामला चल रहा है आरा कोर्ट में और क्या मामला चल रहा है बलिया कोर्ट में। आरा कोर्ट की रिपोर्ट आप रोज़ पढ़ रहे हैं, बलिया कोर्ट में क्या हो रहा है इस बात की जानकारी हम आपको देने के लिए आज हैं बलिया में और हम बलिया में ज्योति सिंह जी के वकील साहब से बात करेंगे। ज्योति सिंह जो कि पावर स्टार पवन सिंह की पत्नी है और जिनसे तलाक का मामला चल रहा है। सर, अपना परिचय दें सर।
मेरा नाम अखिलेश कुमार सिंह है।
तो सर, ये जो अभी ट्रेंडिंग में चल रहा है कि आरा कोर्ट में जो मुकदमा था, ये इसमें पैसे के लेन देन और वन टाइम सेटलमेंट की बात हो रही है।
देखिए, जो आरा कोर्ट में मुकदमा चल रहा है वो पवन सिंह के द्वारा तलाक का मुकदमा दाखिल किया गया है और पवन सिंह के द्वारा यह कहा जा रहा है कि मैं पत्नी, अपनी पत्नी को ज्योति सिंह को नहीं रखूंगा।
जी जी।
अब उसी प्रकरण में हम लोग वहाँ जा रहे हैं, ज्योति सिंह रहना चाह रही हैं और पवन सिंह एक साफ मना कर दें कि हम नहीं रखेंगे। तो वन टाइम सेटलमेंट की बात हो रही है। वन टाइम सेटलमेंट में पवन सिंह के द्वारा एक करोड़ रुपया कहे कि एक करोड़ रुपया देंगे।
तो सर, ये बहुत सारे न्यूज़ चैनलों में ये चल रहा है कि नोएडा में बंगला और एक करोड़ रुपए देने का ऑफर उन्होंने दिया है, सही बात?
नहीं नहीं, नोएडा में बंगला देने के लिए वो इनकार कर रहे हैं कि नोएडा में बंगला नहीं देंगे। एक करोड़ रुपये की बात है तो एक करोड़ रुपया वो कह रहे हैं, लेकिन अभी हम लोग चाह रहे हैं कि जो विवाह है वो सुलझ जाए, रहने रखने को तैयार हो जाए।
जी जी, मीडिया के कुछ सूत्रों से हमें भी पता चला था कि ज्योति सिंह तलाक नहीं चाहती हैं, ज्योति सिंह ये चाहती हैं कि हम पवन सिंह के साथ ही रहें। लेकिन आरा कोर्ट में चूंकि आप भी गए होंगे पेशी पर, तो आरा कोर्ट में साफ साफ क्लियर हो गया क्या कि अब ज्योति और पवन सिंह अलग अलग हो जाएंगे?
अभी हम लोग लड़ रहे हैं, अभी पूरी तरह इनकार नहीं कर रहे हैं कि रहेंगे कि नहीं रहेंगे, क्योंकि अभी हमें पूरी तरह न्याय नहीं मिले और आरा कोर्ट से हमें न्याय की उम्मीद नहीं है, इसलिए कि वहाँ के जो जज हैं हमसे वो पवन सिंह से मिल चुके हैं।
तो सर एक बात बताइए, ये विवाद कब से स्टार्ट हुआ था सर? ये शादी के कब, कितने दिन के बाद?
यह विवाद स्टार्ट हुआ इक्कीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस से, जबकि यहाँ पवन सिंह सत्रह दिन आके कोरोना काल में रहे और हंसी खुशी से रहे और जाते समय उन्होंने कहा कि खुश रहो, बस यही सब कह के और उसके बाद वार्ता बंद कर दिए।
अच्छा, मतलब कोरोना काल में पवन सिंह अपनी ससुराल बलिया आए और लगभग सत्रह दिन तक रुके और बाद में वो जाते समय, जैसा कि उनके पिताजी का भी एक बयान मैंने एक वीडियो में देखा, तो उन्होंने पीठ छिप थपथपा करके ये कहा कि तुम जहाँ भी रहो खुश रहो, और उसके बाद से बातचीत करना बंद कर दी। आपका यही कहना है?
जी।
तो अब ये इस तर, इस तरीके से ये विवाद जो है वो और कहीं ना कहीं गहरा हुआ, तो उसके पीछे कुछ रीज़न तो होगा सर।
अब ये पति पत्नी के आपस की बात है। हम लोग को जो देखे कि अचानक उन्होंने तलाक फाइल कर दिया तो हम लोग को गुस्सा आया। उसमें भाई दोनों पक्षों में इधर से कहा सुनी हुई।
ये आरा कोर्ट में उन्होंने कर दिया जब तलाक फाइल, तो ज्योति सिंह जी आपके पास कब आई ये केस लेकर के?
ऐसा है कि जब तलाक फाइल किए 2021 में, तो मार्च महीने में 2022 में हम लोग को सूचना मिली समन के द्वारा, तो हम लोग आरा कोर्ट में पहुंचे और अपने हाजिरी उपस्थिति हुई वहाँ पे।
तो सर एक बात बताइए कि आखिर ये विवाद की जड़ जो है, कहीं ना कहीं बयानों में ये सुनने में आ रहा है कि अक्षरा सिंह के जो संबंध हैं वो बहुत मधुर संबंध है पवन सिंह के साथ, कहीं यही कारण से विवाद का कारण नहीं बन रहा है?
अक्षरा सिंह से भी संबंध है और कई भी एक्टर्स से संबंध है, इसी कारण बार बार विवाद होता था और जो भी बातें होती थी उन लोगों पति पत्नी के बीच में होती थी। झगड़ा करने का कारण यही था, कोई भी पत्नी नहीं चाहेंगी, ठीक है शौक है अपना जो भी है बाहर है चाहे उधर इधर है, पत्नी से बात कराना नहीं चाहे।
आ, सर उनके पिताजी ने एक न्यूज़ चैनल को अपने इंटरव्यू में ये कहा है कि पवन सिंह बहुत ज़्यादा शराब पी रहे पीते हैं और जब बहुत ज़्यादा शराब जब वो पी लेते हैं तो लगभग गिरगिट जैसा रंग बदलते हैं और अपनी पत्नी के साथ दुर्व्यवहार करते हैं, क्या कहेंगे?
ये तो बात सभी लोग जानते हैं, उनके पिताजी भी और पूरा मीडिया जानता है, पूरा इंडस्ट्री जानता है कि पवन सिंह पीते हैं और ज़्यादा पीते हैं।
अच्छा सर एक बात बताइए कि यदि मान लीजिए कि वन टाइम सेटलमेंट नहीं होता है तब फिर आप लोग क्या करें?
सेटलमेंट नहीं होता है तो फिर ऊपर हम लोग जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट जो आदेश देगा उसका पालन किया जाएगा।
तो सर ये जो एक करोड़ और दस करोड़ की बात है, तो हमने आ, अपने सूत्रों से ये जाना है कि कहीं ना कहीं आ, अभी जो ज्योति सिंह जी हैं वो पढ़ाई कर रही हैं और अपने आगे के करियर को संवारने के लिए उन्होंने पैसे की मांग की है, और कोई कारण तो नहीं?
नहीं नहीं, ज्योति सिंह पढ़ाई नहीं करी, जब से शादी हुआ पवन सिंह द्वारा पढ़ाई छुड़वा दिया गया, तो मान लीजिए तीन चार साल गैपिंग हो जाएगा तो कौन पढ़ाई करेगा। और पढ़ाई करने के लिए पैसा नहीं मांगा गया है, जैसे कि जीवन में जो भी अगर नहीं रखते हैं तो पूरे जीवन के लिए वन टाइम सेटलमेंट मांगा जाएगा, चाहे मांगा गया है, और वह पैसा पत्नी का हक है, पति देगा।
नहीं तो सर ये जो जब भी तलाक होता है किसी न एक व्यक्ति का किसी भी अपनी पत्नी के साथ या पत्नी का पति के साथ तलाक होता है, तो एक कंपलसेशन जो होता है तो वो तो जज फिक्स करते हैं या पब्लिक फिक्स करती है, मुझे जानकारी नहीं, थोड़ा बताइए।
नहीं नहीं नहीं, जैसे कि वो जज और पब्लिक नहीं फिक्स करती है, पति पत्नी आपस में बात करके अपनी सहमति से फिक्स करेंगे।
अच्छा, पति पत्नी को ये पावर है कि वो आपस में बात करके फिक्स कर लें कि वो वन टाइम सेटलमेंट किस बेस पे चाहते हैं, तो इसका कोई लिमिट वगैरह है क्या?
हाँ हाँ। हम्म।
लिमिट क्या है जी, जितना इनकम होगा पति के चालीस परसेंट पत्नी का हक है। उससे
तो सर पावर स्टार पवन सिंह की इनकम तो बहुत ज़्यादा है।
अब इनकम ज़्यादा है, देना चाहें देना देना चाहेंगे तब ना देंगे, मनसा कुछ और है। मान लीजिए इनको छोड़ेंगे, किसी और किसी और का फिर शादी करें, फिर उसको छोड़ेंगे।
सर हमारी पब्लिक ये जानना चाहेगी कि बलिया कोर्ट से क्या होगा और आरा कोर्ट से क्या होगा, थोड़ा विस्तार से बताइए।
देखिए, बलिया कोर्ट से मेंटेनेंस फाइल किया गया है। पवन सिंह के जो भी इनकम होगा उसमें जज साहब के द्वारा जो भी आदेश होगा, और आरा कोर्ट से तलाक दाखिल किया गया है। चूँकि यह मामला दो स्टेट का है, अगर आरा सुनवाई नहीं होगी तो हम लोग दिल्ली जाएंगे, मोदी जी के यहाँ जाएंगे, योगी जी के यहाँ जाएंगे कि हमारे।
एक एक बहुत महत्वपूर्ण सवाल है सर आपसे कि एक बात बताइए कि ये जो ज्योति सिंह या इनका जो मामला है, पवन सिंह का जो मामला है, आखिर कुछ तो आरोप लगाए होंगे पवन सिंह ने कि हम ज्योति सिंह से तलाक चाहते हैं, आखिर उन्होंने क्या आरोप लगाया?
उनका आरोप लगाया गया है कि ज्योति सिंह का शादी लव मैरिज हुआ है, शादी होने के बाद मतलब तरह तरह के कुल आरोप लगाए हैं, जबकि वो एक पारंपरिक तरीके से शादी हुई थी और समाज में हुई थी शादी। और उनके वकील के द्वारा यह कहा गया है कि ज्योति सिंह पहले से किसी और से लव करती थी, पवन सिंह से लव मैरिज शादी हुआ है।
नहीं, ऐसी बात तो मीडिया में अभी तक नहीं आई, लेकिन खैर ठीक है, कहीं ना कहीं पवन सिंह ने ये बात रखी है कि जो ज्योति सिंह जी हैं उनका किसी से अफेयर है, इस तरीके से आप कहना चाहते हैं?
ये हम हमको जानकारी नहीं है।
तो आखिर कोई बेस बनाया होगा ना सर उन्होंने?
बेस बनाए तो ही तो बोल रहा हूँ कि नहीं रखेंगे, चाहे वो भी है।
नहीं तो कोई कारण होगा ना सर नहीं रखने का पत्नी को? नहीं
कारण वो ना बताएंगे, खुल के कहाँ बता रहे हैं।
नहीं नहीं आरा कोर्ट में उन्होंने बताया होगा सर, जरूर बताया।
आरा कोर्ट में तो तलाक फाइल किए हैं कि हम नहीं रहे, किसी और से चक्कर है, यही हाँ वही कह रहे हैं।
हाँ, वही बात कि मतलब किसी और से इनका अफेयर है, इस वजह से मैं इनको नहीं रखूँ।
हाँ नहीं रखेंगे।
तो अब इस चीज़ को प्रूव कर रहे हैं क्या कि वो उनका किसी के साथ अफेयर है ज्योति सिंह जी?
ना ना, ये कैसे कह सकते हैं, हम काहे कहेंगे, वो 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 वो, वो भी नहीं प्रूव कर सकते हैं।
ये तो कह नहीं सकते हैं। नहीं नहीं, आपको कहना कि नहीं, वो तो प्रूफ नहीं कर सकते तो फिर तलाक का तो बेस बन ही नहीं रहा है।
अब तलाक का वो शुरू से ऐसे हैं तो उनको तलाक मांग रहे हैं, इधर छोड़ेंगे उधर जाएंगे, उनका क्या है।
हाँ तो उनकी तो बहुत सारी पत्नियाँ, बहुत सारे लोगों से संबंध है, जैसा कि चल ही रहा है न्यूज़ में।
न्यूज़ चल रहा है, बहुत सी महिलाएं तो भड़क रही हैं, बहुत उनको गाली दे रही हैं कि गलत कर रहे हैं ज्योति सिंह को छोड़कर। सभी तो मीडिया जो है, जो उनका ऑडियंस है, सब सभी लोग हमारे पक्ष में बोल रहे हैं। जो भी लोग हैं, लड़कियां हों चाहे बिहार की महिलाएं हों, हमारे पक्ष में ही जवाब दे रही हैं कि ज्योति सिंह को कौन छोड़ेंगे तो गलत कर रहे हैं।
एक अंतिम सवाल सर आपसे कि ये ज्योति सिंह जी अपने दिल से क्या चाहती हैं, आप उनके वकील हैं।
देखिए, ज्योति सिंह ने फैसला पवन सिंह पे छोड़ दिया है। पवन सिंह का जो भी फैसला होगा ज्योति मान लेंगे।
अच्छा, जो पवन सिंह कहेंगे वो ज्योति सिंह जी मान जाएंगे। और इनके परिवार और उनके पिताजी वगैरह का क्या कहना है, कुछ राय दिया होगा?
उनके परिवार और पिता तो दुखी हैं कि भाई मेरी बेटी को अगर छोड़ देते हैं पवन सिंह तो कौन शादी करेगा। भाई पवन सिंह पावर स्टार और सुपर स्टार कहे जा रहे हैं, कल अगर वही शादी दूसरी जगह होती है तो वो भी ताना देगा तो इसीलिए चिंतित है उनके पिताजी।
देखिए दोस्तों, हमारे भारतीय समाज में किसी भी बेटी का बाप सीधे सीधे अपने दामाद पर आरोप लगाने से भी डरता है, नहीं तो बचना भी चाहता है। लेकिन इस तरीके का आरोप जब उन्होंने लगाया, हमने एक वीडियो इंटरव्यू देखा दोस्तों उनका कि वो शराब पी करके गाली गलौज करते हैं, ऐसा आरोप जो है वो ज्योति सिंह के पिताजी ने लगाया है। तो अपने आप में इतने बड़े फिल्म स्टार के लिए ये कहीं से भी गरिमामयी बात नहीं है और अपनी गरिमा को बनाए रखने के लिए उनको ऐसा व्यवहार नहीं करना चाहिए। दोस्तों हमारे साथ एक और विद्वान अधिवक्ता हैं, हम उनसे भी बातचीत करेंगे। सर, इस पूरे मामले पर आप क्या कहेंगे सर?
नहीं, मैं उस मामले से कोई मेरा लेना देना नहीं है।
नहीं, फिर भी एक नैतिक एक, एक नैतिक कमेंट आपसे।
न पवन सिंह का वकील हूँ, न ज्योति सिंह का वकील हूँ। नैतिक कमेंट ये है कि परिवार की परंपरा टूट रही है हिंदुस्तान के अंदर, ये नहीं होना चाहिए। तलाक और मेंटेनेंस के मुकदमों की संख्या बढ़ गई है, ये समाज को किसी और दिशा में लेके जा रहे हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए जो हो रहा है। पहले शादियाँ होती थी, सप्तपदी फेरे लगते थे और जीवन भर के लिए क्या सात जन्मों के लिए शादियाँ होती थी। अब एक जन्म में कई शादियाँ लोग कर रहे हैं। बहुत ही घृणा घृणास्पद बात है और ये हमारे देश को पश्चिमी वेस्टर्न कंटर कंट्री की तरफ लेके जा रहे हैं।
वेस्टर्न कल्चर को अपना रहा है इंडिया, और इस तरीके से यदि इतने बड़े बड़े जगहों पर सेलिब्रिटी बन करके लोगों को अपने कलाकारी से, मनोरंजन के माध्यम से, फिल्मों के माध्यम से लोगों को का मन बहलाने वाले, लोगों का दिल जीतने वाले यदि इस तरीके के घृणित कार्यों में लिप्त हैं कि अपनी पत्नियां रोज़ वैसे बदल देते हैं जैसे हम और आप कपड़े बदल देते हैं। हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा दोस्तों कि आप क्या कहेंगे पवन सिंह जी के बारे में और आप क्या कहेंगे ज्योति सिंह के बारे में, आप क्या कहेंगे वकील साहब के बयान पर। मैं हूं हरिओम श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel unique news one, और यदि आप मुझे फेसबुक पे देख रहे हैं तो आप देख रहे हैं Unique News1। बहुत बहुत धन्यवाद।